हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CPO SI का 2022 का जो नोटिफिकेशन है, एग्ज़ाम फॉर्म है, वो रिलीज़ कर दिया गया है। और इस वीडियो में मैं आपको फुल डिटेल बताने वाला हूँ एग्ज़ाम किस टाइप का होता है, क्या एज रिलैक्सेशन होती है, फिजिकल कितना होता है, क्योंकि मैंने भी दो हज़ार उन्नीस सॉरी 2019 और 2020 का जो है क्लियर किया हुआ है। तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर सारी डिटेल जो है बताने वाला हूँ। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है एसएससी की तरफ से जो रिलीज़ की गई है। इसके अंदर जो एसआई की टोटल वैकेंसी है वो 4300 वैकेंसी है, लेकिन ये कैटेगरी वाइज जो है डिवाइड है। और मैं इस वीडियो में आपको सीक्रेट भी बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप इसको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर सकते हैं इजीली और 150 अपना 150 प्लस स्कोर कर सकते हैं टीयर फर्स्ट के अंदर। तो वैकेंसी आप देख सकते हैं, सब इंस्पेक्टर की जो वैकेंसी है दिल्ली पुलिस के अंदर, वो वैकेंसी यूआर में अगर टोटल देखा जाए तो ओपन वैकेंसी हम देखेंगे 79 है, ओबीसी में 42, एससी में 24, एसटी में आपका 12, ईडब्ल्यूएस में आपका 23 और टोटल जो वैकेंसी ओपन वैकेंसी है वो आपकी 180 है। वहीं अगर नीचे देखते हैं दिल्ली पुलिस एक्स सर्विसमैन के लिए आप ये देख सकते हैं टोटल 112 वैकेंसी हैं। और जीडी के अंदर सीएपीएफ में अगर आप देखें तो टोटल वैकेंसी जो है यहाँ पर सारी वैकेंसियाँ आपको दिखाई जा चुकी हैं। इसके अंदर आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है वो सीआरपीएफ में है। सीआरपीएफ में लगभग आपका 3000 के आसपास वैकेंसी है, 3000 प्लस वैकेंसी है। बाकी के अंदर बीएसएफ में आपके टोटल मेल और फीमेल के मिला के जो है तीन सौ तिरपन, सीआईएसएफ में 86, आईटीबीपी में आपका 191 और एसएसबी में आपका है 218 और टोटल वैकेंसी आपकी नौ हज़ार तीन सॉरी तीन हज़ार नौ सौ साठ है। बाकी आपके एक्स सर्विसमैन और वो सब की लगा के आपकी टोटल वैकेंसी 4300 के आसपास रही है। इसके अंदर आपका एज रिलैक्सेशन जो रहेगा वो जैसा एसएससी रखता है, एससी एसटी के लिए आपका 5 साल के लिए, ओबीसी का 3 साल के लिए, और जो भी कोई कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन है तो उसको यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 year after deduction of the military.
military services retarded from the actual age as on the closing date. ये आप देख सकते हैं एक्स सर्विसमैन के लिए मैक्सिमम एज इसके अंदर आप ये भी पता लगा सकते हैं कि विंडो वगैरह वाले जो हैं, मतलब जो एक्स सर्विसमैन है ये उनकी डिटेल है। लेकिन मैं इस वीडियो में जो बात करने वाला हूँ वो ओपन वैकेंसी की बात करने वाला हूँ, तो ओपन वैकेंसी की ही मैं आपको डिटेल बताऊँगा। बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक है नोटिफिकेशन का, आप वहाँ से जाकर भी इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो अब हम बात करने वाले हैं इसका एज रिलैक्सेशन हमने देख लिया है, और एज के बाद एग्ज़ाम फॉर्म आप फिल कर ही देंगे। एग्ज़ाम फॉर्म के बारे में मैं, मैं आपको नहीं बताऊंगा। यहाँ पर जो एग्ज़ाम फॉर्म के बारे में बताया गया है, एग्ज़ाम की सिटी वगैरह के बारे में बताया गया है, कहाँ से क्या है, कौन सा जोन कहाँ पर आता है, वो सब हमारे लिए न्यू बात नहीं है, क्योंकि जो एसएससी में रहता है वो ये। टीयर फर्स्ट के अंदर यानी कि पहला पेपर जो आपका होगा उसके अंदर क्या क्या पूछा जाएगा, मेन इंपॉर्टेंट ये है। फुल डिटेल इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके बाद आपको एस आई सी पी ओ के लिए कोई वैकें कोई भी वीडियो नहीं देखने की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आपके चार सेक्शन आते हैं, चार सब्जेक्ट आते हैं। यहाँ पर आपका रीजनिंग आता है, फिर आपका जीके आता है, फिर आपका मैथ आता है, फिर इंग्लिश आता है। ये 50-50 नंबर के होते हैं और 50-50 ही इनके सवाल होते हैं। और ये दो घंटे का आपका एग्ज़ाम होगा और ये कंप्यूटर बेस एग्ज़ाम होगा और इसके अंदर एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। इसको जो क्वालिफाई करते हैं टीयर फर्स्ट को अगर कोई कैंडिडेट क्वालिफाई करता है तो उसके बाद उसको बुलाया जाता है फिजिकल के लिए। फिजिकल के लिए अब बात करते हैं फिजिकल में क्या होगा। तो फिजिकल में मैं आपको बता देता हूँ, पहले आप ये देख लीजिए कि अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है सी का, तो आपको 10 मार्क्स, 5% ऑफ मैक्सिमम मार्क्स के। अगर बी कैटेगरी का है तो 6 मार्क्स, 3% ऑफ मैक्सिमम मार्क्स के। यानी कि इसका मतलब ये है अगर आपका मैक्सिमम मार्क्स 100 है तो आपको 3% मैक्सिमम का मिल जाएगा, यानी कि जितने अगर ये 100 हैं तो 3 मार्क्स आपको मिल जाएंगे। इस तरीके से इसने बताया हुआ है। अगर मैं बात करता हूँ अगर आपके पास ए लेवल का सर्टिफिकेट है तो आपको 4 नंबर यहाँ पर दिए जाएंगे। और इसके अंदर आप फिजिकल से पहले सिलेबस को भी देख लीजिएगा इजीली। ये पेपर फर्स्ट के लिए सिलेबस है। पेपर सेकंड जो है कम्प्लीटली इंग्लिश का होता है, उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। पेपर फर्स्ट के अंदर जो आपकी नॉर्मली एसएससी रीजनिंग पूछता है वो सब आती है। जीके के अंदर भी जो भी एसएससी के जो सारे टॉपिक होते हैं एसएससी सीएचएसएल वगैरह में, वही सब टॉपिक है, कुछ भी नया नहीं है इसके अंदर। लेकिन इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन जो हैं वो ज़्यादा होते हैं।
ये आ जाता है आपका पीएसटी। जो भी कैंडिडेट टीयर फर्स्ट को क्वालिफाई करेंगे, टीयर फर्स्ट को क्वालिफाई करेंगे, वो आ जाएंगे अपना पीईटी और पीएसटी के लिए। पीईटी और पीएसटी क्या होता है? पीएसटी आपका मेजरमेंट होता है और पीईटी आपका ट्रेनिंग वगैरह होता है। फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट और physical standard test. Standard test के अंदर आपका वेट, हेल्थ, हाइट ये सब मेज़र की जाएगी, चेस्ट नापी जाएगी। अगर आपकी कम होती है तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। वहीं पे मैं आपको बता देता हूँ किस कैटेगरी के लिए कितनी आपकी चेस्ट चाहिए। मेल के लिए अगर मैं बात करता हूँ तो 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए और नॉर्मल आपकी चेस्ट 80 सेंटीमीटर होनी चाहिए और फुलाने के बाद 2 इंच का आप में डिफरेंस आना चाहिए, तो 85 सेंटीमीटर यानी कि 2 इंच में 5 सेंटीमीटर होते हैं तो वो आपका इंक्रीज हो जाएगा। अगर आप बिलोंग करते हैं हिली एरियाज से तो आपको एक सौ पैंसठ हाइट चाहिए और 80 से 85 आपकी सेम चेस्ट होनी चाहिए। हिली एरियाज मतलब हिमाचल प्रदेश से अगर गढ़वाल हो आप, मराठाज हो, कश्मीर वैली के हो, लेह लद्दाख के हो, उनके लिए ये सब दिया गया है। अगर बात करते हैं शेड्यूल ट्राइब्स वाले कैंडिडेट के लिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट चाहिए, 77 से 82 उनका जो है चेस्ट होना चाहिए। ये तो बात हो गई हिली एरियाज वालों के लिए। अब इसके अंदर जो आपका रनिंग है, रनिंग के अंदर आपको 100 मीटर जो है भगाया जाएगा। मेल कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ अभी मैं, 16 सेकंड के अंदर 100 मीटर, और 16 सेकंड में 100 मीटर रेस से पहले आपका जो सबसे पहले रेस होती है वो ये वाली रेस होती है जो छः मिनट पाँच छः मिनट तीस सेकंड के अंदर आपको 1600 मीटर जो है भागना होता है। उसके बाद ही आपको 100 मीटर की रनिंग के लिए भेजा जाता है। अगर आप 1600 नहीं भाग पाते तो आप यहीं से बाहर हो जाएंगे। उसके बाद आपका लॉन्ग जंप होगा, उसके बाद आपका हाई जंप होगा, उसके बाद आपका शॉर्ट पुट होगा सबसे लास्ट में। वहीं अगर फीमेल की मैं बात करता हूँ तो इनकी जो रनिंग है वो इनकी भी सबसे पहले 800 मीटर रेस होगी 4 मिनट के अंदर, और उसके बाद आप इनको भी बुलाया जाएगा, 100 मीटर रेस इनको करनी होगी 18 सेकंड के अंदर। उसके बाद इनका लॉन्ग जंप होगा, फिर इनका हाई जंप होगा। शॉर्ट पुट गर्ल्स के केस में शॉर्ट पुट वाली जो कंडीशन है फिजिकल के लिए वो नहीं है। मेडिकल, उसके बाद आपका टीयर 2 होगा। टीयर 2 में मैं आपको बता देता हूँ, जो भी लोग पीटी और पीएसटी आपका पास करेंगे वो जाएंगे टीयर टू में, और टीयर टू होता है कम्प्लीटली इंग्लिश। उसके अंदर आपका इंग्लिश लैंग्वेज आती है। इंग्लिश लैंग्वेज जो है आपकी, उसके अंदर आपको पैसेज मिलेंगे, डायरेक्ट इनडायरेक्ट मिलेंगे, एक्टिव पैसिव मिलेंगे, एरर्स मिलेंगे और one word substitution, idiom phrase, correct spellings, ये सब आपके मिलेंगे। और वो जो आपका टीयर टू होगा वो 200 क्वेश्चन होंगे उसके अंदर और 200 ही आपके मार्क्स होंगे। और वो जो आपका पेपर होगा टीयर टू का दो आवर का होगा। जो टीयर टू को क्वालिफाई करेंगे कैंडिडेट उनको बुलाया जाएगा, फिर टीयर टू को क्वालिफाई करने के बाद उनको बुलाया जाएगा फिर मेडिकल के लिए। तो ये तो रही एग्ज़ाम की बात। अब मैं बात कर लेता हूँ इसके अंदर आपको क्या चीज़ें फॉलो करनी है, किस तरीके से आपको तैयारी करनी है, मैं इसमें आपको समझा देता हूँ, क्योंकि इसके लिए आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं रहेगा। एग्ज़ाम आपका हो सकता है कि नेक्स्ट मंथ स्टार्ट हो जाए लास्ट में जाकर, क्योंकि अभी एक मंथ आपका एग्ज़ाम भरा जाएगा, उसके बाद जैसे ही आपके फॉर्म फिलिंग समाप्त होंगे उसके नेक्स्ट मंथ आपका जो है एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। देखिए देखिए यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ रीजनिंग के लिए आप क्या कीजिएगा। रीजनिंग के लिए आप सी एच एस एल वाली जो रीजनिंग है उसको आप टारगेट कीजिएगा। और इस बार आप अपना जो फोकस है रीजनिंग के लिए पज़ल और सीटिंग अरेंजमेंट में भी अपना जो फोकस है वो पूरा पूरा रखिएगा, क्योंकि इस बार पज़ल और सीटिंग अरेंजमेंट से आपको सवाल मिलने पा मिलने वाले हैं। सी एच एस एल की अगर आप मैथ सॉरी रीजनिंग सोल्व करते हैं तो आपका जो है सिलेक्शन इसके अंदर रीजनिंग में काफ़ी अच्छे स्कोर आप कर जाएंगे और सिलेक्शन के जो आपकी पॉसिबिलिटी होगी वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी, क्योंकि ज़्यादातर जो कैंडिडेट होते हैं वो रीजनिंग और मैथ्स के अंदर ही ज़्यादा मार्क्स लाते हैं। 85 आउट ऑफ 100, 80 आउट ऑफ 100, इतने इतने मार्क्स लोग बाग ले आते हैं, क्योंकि 90 प्लस तक भी कैंडिडेट जो है एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट करके मार्क्स ले आते हैं। मैथ की अगर मैं बात करता हूं तो मैथ्स आप सीजीएल लेवल का सोल्व करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि मैथ्स के इसके अंदर कुछ आपके लॉन्ग सवाल, लेंथी सवाल और डिफ़िकल्ट सवाल आते हैं। तो आप सीजीएल की अगर मैथ सोल्व करेंगे, सीजीएल के लेवल से कंपेयर करके एसआई के लेवल को अगर प्रिपेयर करेंगे तो आप मैथ्स को अच्छे से सोल्व कर पाएंगे। और रही बात जीके की, तो जीके के अंदर आपको जितना भी सिलेबस दिया हुआ है एसआई के नोटिफिकेशन के अंदर, आप उनको कवर कीजिएगा तो आपके थर्टी प्लस मार्क्स जो हैं आसानी से आ जाएंगे। वहीं अगर बात करता हूँ इंग्लिश की, तो इंग्लिश तो आपको अच्छे से करनी ही होगी, क्योंकि टीयर टू का जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो कम्प्लीटली इंग्लिश का एग्ज़ाम है। तो आप टीयर फर्स्ट से ही जो है टीयर टू की तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिएगा। इंग्लिश में आपको टीयर फर्स्ट के अंदर ही फोर्टी प्लस मार्क्स लाने होंगे आउट ऑफ फिफ्टी, तब आप मान के चलिएगा कि आपका जो मेंस है यानी कि टीयर टू है वो क्लियर हो पाएगा। मैंने जो तैयारी की थी, क्योंकि मैंने अपने समय में जब तैयारी की थी 2019 में मैंने क्लियर किया था, सॉरी 2019 में और 2020 में मैंने क्लियर किया था इसको। तो मैंने जो मैथ्स और रीजनिंग के लिए प्रेफर किया था वो मैंने किया था बुक आर एस अग्रवाल की, आर एस अग्रवाल की बुक की थी। और सी जी एल के मैं जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए हुए होते थे उनको सोल्व करता था। और इसी के साथ साथ मैं दो दिन के बाद एक मॉक ज़रूर लगाता था। मॉक लगाने से आपका जो होगा, अगर आपके टॉपिक्स क्लियर हैं, आपके पास अंडरस्टैंडिंग नहीं है सवाल को समझने की, या आप सोल्व नहीं कर पाते, तो मॉक से आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है डेवलप हो जाएगी। यहाँ से आप समझ जाएंगे कि किस तरीके से आपको सवाल पूछा जाता है और किस तरीके से आपको अप्रोच रखनी है उसको सोल्व करने के लिए। अगर आप मॉक नहीं लगाते हैं तो आप एक वीक के अंदर, अभी एक वीक के अंदर दो मॉक लगा सकते हैं, अगर आप ज़्यादा नहीं लगाना चाहते तो। दो मॉक तो एक वीक के अंदर लगाने ही होंगे। लेकिन जब आपका एग्ज़ाम करीब होगा, जब डेट अनाउंस हो जाएगी, तो आपको दस दिन रेगुलर जो है मॉक लगाने होंगे और अपना स्कोर कैलकुलेट करना होगा। मॉक लगाने के बाद आप ऐसे ही मत छोड़िएगा, जो भी सवाल आपसे नहीं हो पाए उनको आप एनालाइज ज़रूर कीजिएगा कि कौन से सवाल आपसे गलत हुए हैं आते हुए और कौन से सवाल आपसे निकल नहीं पाए हैं। उन सवालों को आप एक नोटबुक में लिख लीजिएगा, ताकि आने वाली शिफ्ट के अंदर या आने वाले मॉक्स के अंदर अगर वो सवाल आते हैं तो आप उनको ईजिली कर जाएं। तभी आपका जो है एसआई बनने का जो सपना है वो पूरा हो पाएगा, वरना तो मेरिट में नाम आना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कंपटीशन बहुत आई है। आप एक एक नंबर को पकड़ के चलेंगे तो आपका सिलेक्शन जो है फाइनल तक हो जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक एंड वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना तो वीडियो को बंद बिल्कुल मत कीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।